Hello and welcome to examination 27। आज की क्लास में हम Time and distance के पार्ट सेकंड को कवर अप करेंगे। पार्ट फर्स्ट को पहले ही पढ़ चुके हैं, तो चलिए क्वेश्चंस को हल करते हैं और डाउट्स को क्लियर करते हैं। ये देखिए दोस्तों, क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 से स्टार्ट करेंगे हम। इससे पहले के सभी क्वेश्चंस फर्स्ट पार्ट में कर चुके हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक राजमार्ग पर दो स्थान ए तथा बी एक दूसरे से 100 किलोमीटर की दूरी पर हैं। एक कार ए से तथा अन्य कार बी से रवाना होती है। यदि दोनों कार एक ही दिशा में चले तो परस्पर 5 घंटे में मिलती हैं। यदि वे एक दूसरे की ओर विपरीत दिशा में चले तो 1 घंटे में मिलती हैं। तेज चलने वाली कार की चाल कितनी है? तो देखिए ए से बी एक राजमार्ग है, दो स्थान ए और बी एक दूसरे से 100 किलोमीटर की दूरी पर हैं। देखिए ये दो कोई स्थान हो गए, ये हो गया ए और ये हो गया बी, एक दूसरे से 100 किलोमीटर दूरी पर स्थित है तथा ये दोनों कार एक ही दिशा में चले, यानी कि एक ही दिशा में चले दोनों, तो यहाँ पर किसी बिंदु सी पर ये 5 घंटे में मिलते हैं, 5 घंटे में मिलते हैं और विपरीत दिशा में चलते हैं। अगर दोनों विपरीत दिशा में चलते हैं तो 1 घंटे में मिलते हैं, 1 घंटे में मिलते हैं। तेज चलने वाली चाल, तेज चलने वाली कार की चाल कितनी है ये ज्ञात करना है। तो हल करते हैं इसे। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक राजमार्ग पर दो स्थान ए से बी, एक राजमार्ग, राजमार्ग पर दो स्थान ए से बी, ए तथा बी एक दूसरे से 100 किलोमीटर की दूरी पर है। देखिए ये हो गया ए और ये हो गया बी, इनके बीच की दूरी कितनी है, 100 किलोमीटर है। यदि एक कार ए से, एक कार ए से और दूसरी कार बी से रवाना होती है, ए, एक कार ए से और दूसरी कार बी से रवाना होती है, तो एक दूसरे से 5 घंटे बाद मिलते हैं, वो एक दूसरे को 5 घंटे बाद मिलते हैं, एक दूसरे से 5 घंटे बाद मिलते हैं। तो देखिए ये यहाँ पर कि-, किसी बिंदु सी पर 5 घंटे बाद मिल रहे हैं, दोनों एक ही दिशा में चल रहे हैं, तो सापेक्ष चाल क्या हो जाएगी इनकी? सापेक्ष चाल में, सापेक्ष चाल में क्या होता है दोस्तों, देखिए कार अगर एक ही दिशा में चल रही है तो उन्हें घटाया जाता है एक्स ऋण वाई, और निरपेक्ष चाल में क्या होता है, कारें एक दूसरे के विपरीत दिशा में चल रही हैं इस तरह से, तो इन्हें जोड़ा जाता है।
तो देखिए पहली कार ए से रवाना हो रही है, दूसरी कार बी से रवाना हो रही है और वो दोनों एक दूसरे से पाँच किलोमीटर पाँच घंटे बाद मिलते हैं। तो देखिए दूरी हमें कितनी दी है, सौ किलोमीटर दी है, समय दिया है पाँच घंटे, तो चाल निकल जाएगी। तो निरपेक्ष चाल क्या हो जाएगी, सापेक्ष चाल एक्स ऋण वाई बराबर चाल, चूंकि चाल निकाला, चाल निकालना है हमें, चाल निकालना है, चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। तो दूरी कितनी है, सौ किलोमीटर, समय पाँच घंटे। देखिए सौ बटे पाँच, तो पाँच से कितने बार कट गया, बीस बार कट गया। तो वे एक दूसरे को, एक दूसरे को यहाँ से बीस किलोमीटर दूरी बाद मिलेंगे, बीस किलोमीटर बाद मिलेंगे। तो बी से सी तक की दूरी कितनी निकल गई, बीस किलोमीटर निकल गई, बीस किलोमीटर निकल गई। अब हमें निरपेक्ष चाल निकालेंगे, निरपेक्ष चाल निकालेंगे। तो देखिए आगे क्वेश्चन बोलता है यदि वे एक दूसरे की विपरीत दिशाओं में चले तो एक घंटे में मिलते हैं। तो देखिए एक दूसरे की विपरीत दिशा, यदि ए इस साइड चले और बी इस साइड चले तो एक घंटे में मिलते हैं, वो एक घंटे में मिलते हैं। तो देखिए दूरी कितनी हो गई, दूरी सौ किलोमीटर हो गई, समय हो गया एक घंटे। तो निरपेक्ष चाल कैसे निकालेंगे, निरपेक्ष में जोड़ना पड़ता है, पहले बताया था मैंने आपको। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, एक्स धन वाई हो जाएगा, एक्स धन वाई बराबर क्या हो जाएगा, निरपेक्ष चाल निकालना है, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, और दूरी कितनी दी है सौ किलोमीटर और समय है एक घंटा। तो देखिए लिख देते हैं सौ और समय एक घंटा, तो क्या निकल के आ गई दूरी, चाल कितनी निकल गई, सौ निकल के आ गई। तो देखिए एक्स ऋण वाई बराबर क्या मिल गया हमें, बीस मिल गया, और एक्स धन वाई बराबर क्या मिल गया, सौ मिल गया। तो देखिए लिख देते हैं एक्स ऋण वाई बराबर बीस और एक्स धन वाई बराबर सौ। तो इन दोनों को जोड़ देते हैं। तो देखिए वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, टू एक्स बच जाएगा और ये हो जाएगा एक सौ बीस। दो से एक सौ बीस कितने बार कट जाएगा, साठ बार कट जाएगा। तो देखिए पहली कार की चाल आ गई। अब हमें दूसरी कार, कार की चाल निकालना है। तो देखिए पहली वाली इक्वेशन यहाँ में x का मान रख देंगे यहाँ पे पहले वाली इक्वेशन में। तो देखिए यहाँ पे x की जगह साठ रख देते हैं, ऋण y बराबर बीस। तो क्या आ जाएगा देखिए, x की जगह साठ रख दिए, ऋण y बराबर बीस। तो देखिए माइनस वाई साठ का साठ में से बीस घटाएंगे कितने बचेगा, चालीस बचेगा, ऋण चालीस बचेगा, माइनस से माइनस कैंसिल, तो y बराबर क्या आ गया, y बराबर आ गया चालीस। ये दूसरी कार की चाल निकल के आ गई। तो देखिए दोनों कार दोनों कार में से पहली कार की चाल अधिक है साठ है और दूसरी कार की चाल कम है। तो हमसे पूछा है तेज चलने वाली कार की चाल कितनी है, हमसे पूछा है तेज चलने वाली कार की चाल कितनी है, तो क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए साठ किलोमीटर प्रति घंटा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक कर दीजिए, साथ ही सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अपनी सामान्य चाल की तीन बटे चार चाल से चलने पर कोई व्यक्ति अपने कार्यालय सामान्य समय की तुलना में बीस मिनट देरी से पहुंचता है। उसके द्वारा अपने कार्यालय पहुंचने में लिए जाने वाले सामान्य समय कितना है। तो देखिए वो सामान्य चाल कितनी उसकी चार है, लेकिन वो चाल को कम करता है, तीन करता है, तो बीस मिनट देरी से पहुंचता है। तो हमसे बोल रहा है उसके द्वारा अपने कार्यालय पहुंचने के लिए जाने वाला सामान्य समय कितना है, सामान्य समय कितना है ये ज्ञात करना है हमें। तो हल करते हैं इसे। तो देखिए हमें सामान्य चाल क्या दिया है, चाल कितनी दी है तीन बटे चार, चाल कितनी दी है तीन बटे चार, तो चाल का अनुपात क्या हो जाएगा तीन अनुपात चार हो जाएगा। तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा फिर, चाल का अनुपात तीन अनुपात चार है तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा, इसके बिल्कुल विपरीत हो जाएगा। चाल और समय, चाल और समय एक दूसरे के पूरक होते हैं। अगर चाल तीन अनु अगर चाल तीन अनुपात चार है तो समय हो जाएगा चार अनुपात तीन, तो टाइम क्या हो जाएगा चार अनुपात तीन। देखिए चार और तीन के बीच कितने का गैप है, कितने का गैप है, एक का गैप है, एक का गैप, एक का गैप है। और वो क्या कह रहा है, सामान्य समय से बीस मिनट देरी से पहुंचता है। एक स... तो देखिए यहाँ पे एक जो है कितने के बराबर होगा, बीस मिनट के बराबर होगा, एक जो है बीस मिनट के बराबर होगा। तो हमें सामान्य समय पूछ रहा है, तो तीन कितने तीन कितने के बराबर होगा, एक बीस के बराबर है तो तीन, एक बीस के बराबर है तो तीन कितने के बराबर होगा, बीस गुणा तीन कर दो, कितना आ जाएगा? साठ आ जाएगा। तो कार्यालय पहुंचने में लिए जाने वाले सामान्य सामान्य समय क्या होगा उसका? साठ मिनट होगा। कार्यालय पहुंचने में लिया जाने वाला सामान्य समय साठ मिनट होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए, एक व्यक्ति ए से बी तक 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाता है तथा बी से ए तक 40 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से लौटता है। संपूर्ण यात्रा के लिए उसकी औसत चाल कितनी है? जाता है ए और बी, ए से बी तक, ए से बी तक कोई दूरी है 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है और बी से ए तक वापस आता है कितने? 40 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से लौटता है। संपूर्ण यात्रा के लिए औसत चाल कितनी ये ज्ञात करना है हमें। हल करते हैं इसे। तो देखिए दोस्तों, औसत गति का फार्मूला क्या होता है? टू एक्स वाई बटे एक्स धन वाई, ये औसत गति का फार्मूला होता है। तो देखिए, वो जाता है साठ किलोमीटर प्रति घंटा, एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी? साठ हो जाएगी। आता है वो चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चालीस। तो रख देते हैं। तो देखिए, टू इंटू एक्स की वैल्यू कितनी है? साठ है, गुणित चालीस, वाई की वैल्यू रख दिए एक्स धन वाई, तो क्या हो जाएगा? साठ धन चालीस। हल कर लेते हैं इसे। तो देखिए, दो गुणित साठ गुणित चालीस बटे में देखिए साठ और चालीस कितने हो गए? सौ हो गए। एक जीरो, दो जीरो से दो जीरो कट गए, क्या बच गया? देखिए छः चौके चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, कितना हो गया? अड़तालीस आ गया। तो संपूर्ण यात्रा के लिए उसकी औसत गति कितनी होगी? औसत गति कितनी होगी? अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा, अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखिए क्वेश्चन, विश्रामों को छोड़कर एक बस की गति चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा है और विश्राम सहित बस की गति अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा है। प्रत्येक एक घंटे में बस कितने समय विश्राम करती है ये ज्ञात करना है। अगर बस लगातार चलती है तो चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है और रुकते रुकते चलती है तो अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है। तो एक घंटे में कितने समय रुकती है ये ज्ञात करना है हमें। तो हल करते हैं इसे। तो देखिए, लगातार बस चलती है तो चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है, चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, और रुकते रुकते चलती है तो अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है। चाल को सी से डिनोट करता हूं मैं। तो देखिए चौंसठ और अड़तालीस के बीच कितने का गैप बन रहा है? सोलह किलोमीटर।
जो है 16 किलोमीटर एरिया में बस रुकते रुकते चलती है। तो हमें देखिए यहाँ पे दूरी पता है, दूरी क्या हो गई, 16 किलोमीटर हो गई, दूरी पता है हमें, दूरी पता है, चाल हमें दी है चौंसठ और अड़तालीस, तो हमें टाइम निकाल सकते हैं हम। तो देखिए टाइम निकालते हैं, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल। तो चाल में उस चाल को लेंगे, दोनों चाल हैं अड़तालीस और चौंसठ, उस चाल को लेंगे जिसमें बस रुकती नहीं है। चौंसठ में बस, चौंसठ वाली चाल में बस रुकती नहीं, तो इसे लेंगे। तो दूरी कितनी हो गई, सोलह किलोमीटर, और चाल हो गई चौंसठ किलोमीटर। तो सोलह एकम सोलह, सोलह चौके चौंसठ, एक बटे चार घंटे में विश्राम, एक घंट एक बटे चार घंटा विश्राम के लिए बस रुकती है। चूँकि ये घंटे में इसे मिनट में कन्वर्ट करने क्या करेंगे, साठ से गुणा कर देते हैं। तो देखिए एक बटे चार गुणित साठ, चार से पंद्रह बार कट गया, तो का कितने बस कितने मिनट विश्राम के लिए रुक रही है, पंद्रह मिनट विश्राम के लिए रुक रही है। बस जो है पंद्रह मिनट विश्राम के लिए रुक रही है, ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो देखिए एक व्यक्ति 24 किलोमीटर की दूरी 6 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तथा एक अन्य व्यक्ति 24 किलोमीटर की दूरी 8 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तथा तीसरा व्यक्ति 24 किलोमीटर की दूरी 12 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है। पूरी यात्रा के लिए उसकी औसत चाल कितनी है ये ज्ञात करना है। पूरी यात्रा के लिए उसकी औसत चाल कितनी है ये ज्ञात करना है। तो यहाँ पे एक बात नोट कीजिएगा, सब में दूरी समान है, 24 किलोमीटर 24 किलोमीटर 24 किलोमीटर, और समय अलग अलग है। 24 किलोमीटर की दूरी 6 घंटे में तय कर रहा है, 24 किलोमीटर की दूरी 8 घंटे में तय कर रहा है और 24 किलोमीटर की दूरी 12 घंटे में तय कर रहा है। पूरी यात्रा के लिए उसका औसत चाल ज्ञात करना है हमें, पूरी यात्रा की औसत चाल ज्ञात करना है। तो हल करते हैं इसे। तो देखिए दूरी क्या दी है हमें, दूरी की 24 दी है, तीनों की। पहला व्यक्ति भी 24 में कर 24 किलोमीटर दूरी तय कर रहा है, दूसरा व्यक्ति भी 24 किलोमीटर दूरी तय कर रहा है और तीसरा व्यक्ति भी 24 किलोमीटर दूरी तय कर रहा है। चाल क्या दी है देखिए, पहला व्यक्ति 24 किलोमीटर दूरी, पहला व्यक्ति 24 किलोमीटर दूरी 6 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय कर रहा है, दूसरा व्यक्ति 24 किलोमीटर की दूरी 8 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय कर रहा है और तीसरा जो व्यक्ति है वो 12 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय कर रहा है। तो यहाँ देखिए दूरी दी है और चाल दी है, इसे सरल कर लेते हैं। तो देखिए कुल दूरी निकाल लेते हैं। कुल दूरी निकालने के लिए इन दोनों को जो इन सबको जोड़ देते हैं तो टोटल दूरी निकल जाएगी। तो क्या आ जाएगा, चौबीस चौबीस चौबीस, कितना हो जाएगा ये, बहत्तर हो जाएगा। उसी प्रकार चाल को भी जोड़ देते हैं, तीनों को जोड़ देते हैं तो, तो कुल चाल निकल जाएगी।
तो ये कितना हो जाएगा? छः, आठ और बारह। तो देखिए यहाँ पे हमें दूरी दी है, चाल दी है, कमी किस बात की है? टाइम की कमी है। तो देखिए टाइम कैसे निकालेंगे? समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। तो दूरी, ये देखिए, दूरी दिए, चाल दिए, दूरी बटे चाल। तो देखिए इसे, जो टाइम है क्या निकल के आ जाएगा? छः से चौबीस कितने बार कट रहा है? चार बार कट रहा है, चार आ गया। फिर उसी प्रकार आठ से चौबीस कितने बार कट रहा है? तीन बार कट रहा है। बारह से चौबीस कितने बार कट रहा है? दो बार कट रहा है। तो टोटल टाइम कितना निकल गया? नौ निकल गया। और टोटल दूरी बहत्तर निकल गई है। टोटल दूरी बहत्तर निकल गई है। चौबीस चौबीस और चौबीस, बहत्तर हो गए। टाइम निकाल लिए हमने। चार, तीन और दो कितने हो गए? नौ हो गए। तो देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा है हमसे? पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल कितनी है? तो औसत चाल कैसे निकालेंगे? तो टोटल चाल कितनी? बहत्तर हो गई। टोटल समय नौ हो गया। चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटे समय। दूरी कितनी हो गई? बहत्तर। समय हो गया नौ। तो बटे का साइन लगा लेते हैं बीच में। तो देखिए नौ से बहत्तर कितने बार कट गया? आठ बार। तो चाल कितनी निकल गई? आठ किलोमीटर प्रति घंटा। आठ किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन है, एक व्यक्ति अपने गंतव्य पर जो 90 किलोमीटर की दूरी पर है, घंटे में पहुंचना चाहता है, वह प्रथम आधी दूरी 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है। शेष यात्रा के लिए उसकी औसत चाल कितनी होगी? तो देखिए, एक व्यक्ति जो 90 किलोमीटर की दूरी है वो तीन घंटे में तय करना चाहता है, लेकिन प्रथम आधी दूरी जो 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है, तो शेष जो बची आधी दूरी है, शेष आधी दूरी यात्रा के लिए उसे औसत चाल कितनी होगी? शेष यात्रा के लिए शेष बची दूरी को तय करने के लिए उसकी औसत चाल कितनी होगी, ये ज्ञात करना है। तो हल करते हैं इसे। तो देखिए, एक व्यक्ति अपने गंतव्य नब्बे किलोमीटर की दूरी है, नब्बे किलोमीटर की दूरी, ये देखिए ये कितने किलोमीटर की दूरी हो गई? नब्बे किलोमीटर हो गए पूरा। नब्बे किलोमीटर की दूरी तीन घंटे में पहुंचना चाहता है, और फिर बोल रहा है आधी दूरी बीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है, आधी दूरी। तो नब्बे का आधा कितना हो जाएगा? पैंतालीस हो जाएगा। तो पैंतालीस किलोमीटर दूरी वो हाँ बीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है, और शेष कितनी बच जाती है? शेष पैंतालीस बच जाती है।
तो क्वेश्चन बोल रहा है प्रथम आधी दूरी 20 किलोमीटर प्रति घंटा की दूर चाल से, तो चाल कितनी हो गई? प्रथम आधी दूरी कितनी? 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रहा है वो। देखिए चाल 20 हो गई, दूरी 45 है, तो कमी किस बात की है? समय की है। तो देखिए समय कैसे निकल जाएगा? समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। दूरी तो 45 दी है तो और चाल कितनी है? 20 किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए पाँच चौके बीस, पाँच नौ पैंतालीस, कितना आ गया? नौ बटे चार आ गया। लेकिन पहुंचना तो उसे तीन घंटे में था, नब्बे किलोमीटर की दूरी तीन घंटे में पहुंचना चाहता था वो। तीन घंटे में से नौ बटे चार भाग तो उसने तय कर लिया, तो बचा कितना? तो घटा दीजिए, तीन में तीन में से नौ बटे चार को घटा देते हैं। तो देखिए तीन ऋण नौ बटे चार, तो एलसीएम कितना आ जाएगा इसका? चार आ जाएगा। तो चार तिया बारह ऋण नौ बराबर कितना आ गया? तीन बटे चार आ गया। तो शेष समय कितना बच गया उसके पास? तीन बटे चार, तीन बटे चार पूरा तीन घंटे था, उसमें से नौ बटे चार यूज़ कर लिया। तीन घंटे में पहुंचना चाहता था, सॉरी तीन घंटे में पहुंचना चाहता था वो पूरा नब्बे किलोमीटर की दूरी तीन घंटे में तय करना चाहता था। उसने पहले आधी दूरी नौ बटे चार घंटे में पूरी कर ली। नौ बटे चार घंटे में से ती, तीन घंटे में से नौ बटे चार घंटे को घटा दीजिए, शेष कितनी बच गई? तीन बटे चार घंटे बच गए। उसमें ये बची हुई पैंतालीस किलोमीटर दूरी तय करेगा। तो देखिए तो हमसे क्वेश्चन बोल रहा है शेष यात्रा में उसकी चाल कितनी होगी। तो चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटे समय। तो देखिए दूरी तो ये है और समय ये दिया है, शेष समय ये बचा हुआ है, दूरी है समय है, तो चाल बराबर क्या होगा? दूरी बटे समय। तो कितनी निकल जाएगी? दूरी बटे समय, तो बटे में क्या आ जाएगा? तीन बटे चार आ जाएगा। तो देखिए चार ऊपर चल जाएगा गुणे में, तो क्या हो जाएगा? पैंतालीस गुणी चार, पैंतालीस गुणा चार हो जाएगा, बटे में क्या आ जाएगा? तीन। तो ये देखिए तीन एकम तीन और तीन पाँचे पंद्रह, और पंद्रह चौके कितना हो गया? साठ। चाल कितनी निकल गई? साठ किलोमीटर प्रति घंटा, साठ किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन नंबर सी, साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से शेष बची हुई दूरी तय करेगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
तो देखिए, रमन अपने घर से पास के एक शहर में कार द्वारा 50 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तथा 45 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से वापस आया। वापस आने में यदि उसे एक घंटा अधिक लगा तो रमन के घर से उस शहर की दूरी कितनी है? तो देखिए, रमन जो है 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है और 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस आता है। जब वो वापस आता है तो उसे एक घंटा अधिक लगता है। रमन के घर से शहर की दूरी कितनी है ये ज्ञात करना है हमें। तो हल करते हैं इसे। देखिए, रमन जो जाता कितने 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है और वापस कितने घंटे पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस आता है। 50 और 45 का एलसीएम कितना आ जाएगा? 50 और पैंतालीस का एलसीएम आ जाएगा 450। तो देखिए, ये चाल दी है हमें और ये क्या निकल गई, कुल चाल निकल गई। ये चाल को सी से डिनोट कर देता हूँ, कुल चाल निकल गई, टोटल चाल। अब देखिए, हमें समय निकालना है तो टाइम कैसे निकलेगा? पचास को चार सौ पचास से चार सौ पचास को डिवाइड कर दीजिए, कितने बार कटेगा? नौ बार कटेगा। उसी प्रकार पैंतालीस से कितने बार कटेगा चार सौ पचास? दस बार कटेगा। तो देखिए, जब वहाँ पचास की स्पीड से जा रहा था तो नौ घंटे लग रहे थे और जब पैंतालीस की स्पीड से जाता है तो दस घंटे लगते हैं, तो एक घंटा अधिक लग रहा है उसे। क्वेश्चन में भी बोला है उसे एक घंटा अधिक लगता है। तो देखिए, एक घंटा अधिक लग रहा है, एक घंटा अधिक लग रहा है। तो हमसे पूछा है रमन के रमन के घर से उस उस शहर की दूरी कितनी है? रमन के घर से उस शहर की दूरी कितनी है? तो देखिए, दूरी बराबर क्या होता है? दूरी बराबर होता है चाल गुणित समय, चाल गुणित समय। तो देखिए, दूरी चाल कितनी हो गई, टोटल चाल 450 आ गई और समय कितना है, एक घंटा, एक घंटा अधिक ले रहा है। तो दूरी कितनी निकल जाएगी, 450 किलोमीटर, 450 किलोमीटर दूरी निकल गई। ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए, एक स्कूल बस एक गांव से स्कूल तक की दूरी 12 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करती है। यदि 8 की मिनट देरी से स्कूल पहुंचती है, अगले दिन यह बस बस 20 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करती है तथा समय से 10 मिनट पहले स्कूल पहुंच जाती है। गांव तथा स्कूल के बीच की दूरी कितनी है? तो देखिए यहाँ पे जब वह 12 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है तो 8 मिनट देरी से पहुंचती है। जब वह 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है तो 10 मिनट पहले पहुंच जाती है। तो हमसे पूछा है गांव तथा स्कूल के बीच की दूरी कितनी है? गांव तथा स्कूल के बीच की दूरी कितनी है ये बोल रहा है हमसे।
तो हल करते हैं इसे। देखिए, वह पहले 12 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है और फिर बाद में 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है। चाल को सी से डिनोट करते हैं। तो 12 और 20 का एलसीएम कितना आ गया? 12 और 20 का एलसीएम 60 आ जाएगा। तो देखिए, तो समय का समय क्या आ जाएगा? 12 को 60 से काट दीजिए, 60 को 12 से काट दीजिए, कितने बार कटेगा? पाँच बार कटेगा। उसी प्रकार 20 से 60 को काट दीजिए, ये कटता है तीन बार कट जाएगा। तो ये क्या निकल गया हमारा? समय निकल गया। ये हो गई टोटल चाल और ये हो गया टाइम। तो देखिए, वहाँ पहले 12 की स्पीड से जाता है तो पाँच घंटे में पहुँचता है, और जब वह 20 की स्पीड से जाता है तीन घंटे में पहुँचता है। तो कितने घंटे अधिक ले रहा है वो? 12 की स्पीड से जा रहा है, दो घंटे अधिक ले रहा है, दो घंटे अधिक ले रहा है। तो देखिए, जब वह 12 की स्पीड से जाता है तो आठ मिनट देरी से पहुँचता है। जब वह 20 की स्पीड से जाता है तो 10 मिनट पहले पहुँच जाता है, 20 की स्पीड से जाता है तो। तो देखिए, ये जा रहा है और ये आ रहा है, ये दोनों क्या है? निरपेक्ष चालें हैं, एक दूसरे के विपरीत जा रहा है तो जुड़ जाएंगी ये। अगर ये एक ही दिशा में जाते हैं तो घटती, माइनस का चिन्ह आ जाता है यहाँ पे। अगर यह एक ही दिशा में जाते हैं दोनों तो यहाँ माइनस हो जाता, दोनों घट, दस में से आठ घटा देते, लेकिन विपरीत दिशा में जा रहे हैं, ये निरपेक्ष चाल है इसलिए जोड़ देंगे। दस और आठ कितने हो गए? अठारह हो गए। दस और आठ कितने हो गए? अठारह। अठारह मिनट जाने और आने में कितना समय अधिक लग रहा है उसे? अठारह मिनट का डिस्टेंस पड़ रहा है दोनों के बीच में, दोनों के बीच में अठारह मिनट का डिफरेंस है। तो देखिए दो मिनट जो है अठारह, तो देखिए दो समय जो है अठारह मिनट का हो जाएगा। तो एक समय कितने मिनट का हो जाएगा? नौ मिनट का हो जाएगा। एक समय नौ मिनट का हो जाएगा। हमसे हमसे क्वेश्चन में बोल रहा है गांव तथा स्कूल के बीच की दूरी कितनी है। तो देखिए टोटल दूरी दूरी ज्ञात करना है हमें। दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुणित समय होता है। चाल गुणित समय होता है। चाल कितनी हो गई? टोटल चाल साठ निकल गई और समय कितना हो गया? नौ हो गया। तो दूरी निकल जाएगी तो क्या हो जाएगा? दूरी बराबर क्या हो जाएगा? चाल कितनी हो गई? साठ गुणित समय नौ। देखिए नौ जो है मिनट में है, मिनट में इसे घंटे में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे? साठ से भाग देंगे, साठ से भाग दे देंगे, साठ से साठ कैंसिल हो जाएगा तो क्या आ जाएगा? नौ किलोमीटर आ जाएगा, नौ किलोमीटर।
नौ किलोमीटर आ जाएगा। तो स्कूल से गांव तथा स्कूल के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी? नौ किलोमीटर हो जाएगी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एक कार पहले 35 किलोमीटर की यात्रा 45 मिनट में तथा शेष उनहत्तर किलोमीटर की यात्रा 75 मिनट में तय करती है। कार की औसत गति कितनी है? तो देखिए, पहले 35 किलोमीटर की यात्रा जो है 45 मिनट में तय कर रही है कार, 35 किलोमीटर की यात्रा 45 मिनट में और शेष उनहत्तर किलोमीटर की यात्रा 75 मिनट में तय कर रही है। तो कार की औसत गति क्या है ये ज्ञात करना है हमें। तो हल करते हैं इसे। तो देखिए, कार जो है 35 किलोमीटर की दूरी 45 मिनट में तय कर रही है, दूरी कितनी होगी? 35 किलोमीटर, और समय क्या आ जाएगा? 45 मिनट। और फिर बोल रहा है शेष उनहत्तर किलोमीटर की यात्रा 75 मिनट में, धन शेष कितनी है? उनहत्तर किलोमीटर की यात्रा 75 मिनट में तय कर रहा है। तो देखिए टोटल दूरी कितनी हो गई? 104 किलोमीटर, 35 और उनहत्तर कितना हो गया? 104 किलोमीटर हो गया। और समय कितना हो जाएगा? 45 और 75 कितना हो जाएगा? 120 हो जाएगा। तो देखिए ये दोनों जो है मिनट में है, तो ये भी मिनट में होगा। इसे घंटे में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे? 60 से डिवाइड कर देंगे, 60 से भाग देंगे, तो 60 से दो बार कटेगा तो ये दो घंटे आ जाएगा। 104 किलोमीटर की दूरी दो घंटे में तय कर रहा है। तो हमसे पूछा है कार की औसत गति कितनी है, औसत गति यानी कि चाल पूछा है। तो चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटे समय, चाल बराबर दूरी बटे समय, और दूरी कितनी है? 104 किलोमीटर, और समय कितना ले रहा है? दो घंटे ले रहा है। तो दो से काट देते हैं, देखिए दो पंचे दस और दो दूनी चार, बावन किलोमीटर प्रति घंटा, बावन किलोमीटर प्रति घंटा। कार की औसत गति कितनी आ जाएगी? बावन किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखिए रमेश 760 किलोमीटर की कुछ दूरी रेलगाड़ी द्वारा कुछ कार द्वारा तय करता है। यदि वह 160 किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा तथा शेष कार द्वारा तय करे तो उसे आठ घंटे लगते हैं। यदि वह 240 किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा तथा शेष कार द्वारा तय करे तो उसे 12 मिनट लग, अधिक लगते हैं। तो रेलगाड़ी तथा कार की गतियां क्रमशः कितनी कितनी है? तो देखिए क्वेश्चन बोल रहा है रमेश 700 किलोमीटर की कुछ दूरी टोटल कितनी है? 700 किलोमीटर है। कुछ दूरी कार द्वारा तय करता है। यदि वह 160 किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा तय करता है, 160 किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा तय करता है वो, तथा शेष दूरी कार द्वारा तय करता है, आठ घंटे लगते हैं उसे, तो उसे आठ घंटे लगते हैं। यदि वह 240 किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा तय करता है और शेष जो दूरी है तथा शेष कार द्वारा तय करता है बची हुई दूरी को, तो उसे 12 मिनट अधिक लगते हैं, 12 मिनट अधिक लगते हैं। तो रेलगाड़ी तथा कार की गतियाँ क्रमशः कितनी है ज्ञात करना, हल करते हैं इसे। तो देखिए यहाँ पे टोटल दूरी कितनी है, 760 हो गई टोटल दूरी। उसमें वो रेल द्वारा कितनी तय कर रहा है, 100 पहले रेलगाड़ी द्वारा कुछ दूरी तय कर 160 किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा तय करता है। देखिए 760 में से 760 में से 160 रेलगाड़ी द्वारा तय करता है, तो 760 में से 160 को घटा दीजिए घटा दीजिए, कितने बच गए, 600 बच गए, यानी कि 600 किलोमीटर कार द्वारा तय करेगा, कार द्वारा 600 किलोमीटर तय करेगा। तो 160 किलोमीटर, तो देखिए वो 160 किलोमीटर रेल द्वारा तय करता है और 600 किलोमीटर कार द्वारा तय करता है, तो उसे कितने घंटे लगते हैं, आठ घंटे लगते हैं बोल रहा है, तो उसे आठ घंटे लगते हैं, आठ घंटे लगते हैं उसे। फिर दूसरी कंडीशन में क्या बोल रहा है वो, दूसरी कंडीशन में बोल रहा है यदि 240 किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा तय करता है, यदि 240 किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा तय करे और शेष कार से, तो देखिए 240 जो है वो रेलगाड़ी से तय करता है और शेष कितनी बच गई, 700 है टोटल, 760 में से 240 को घटा दीजिए, 520 बच गई, 520 किलोमीटर कार द्वारा तय करेगा, तो उसे आठ मिनट अधिक लगता है, आठ मिनट अधिक लगता है। तो देखिए आठ, पहले तो आठ घंटे लग रहा था, इससे भी आठ मिनट अधिक लग रहा है, धन आठ मिनट कर देते हैं, धन आठ मिनट। देखिए मिनट में घंटे में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, सॉरी क्वेश्चन कह रहा है, देखिए 240 किलोमीटर 240 किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा और शेष कार द्वारा तय करता है, उसे 12 मिनट अधिक लगते हैं, आठ नहीं बारह है ये, ये क्या होगा, बारह होगा। तो देखिए तो 12 मिनट अधिक लगते हैं उसे, तो बारह बारह को जो है मिनट में है तो इसे घंटे में कन्वर्ट करने के लिए साठ से भाग देंगे। बारह एकम बारह, बारह पंचे साठ, क्या आ गया? एक बटे पाँच आ गया। तो आठ सही एक बटे पाँच मिनट लग रहा है उसे, दो आठ सही एक बटे पाँच मिनट लग रहा है। दो सौ चालीस किलोमीटर रेलगाड़ी द्वारा और पाँच सौ बीस किलोमीटर कार द्वारा तय कर रहा है, तो उसे आठ सही एक बटे पाँच मिनट घंटे लग रहे हैं। तो लिख देते हैं हम आठ सही एक बटे पाँच घंटे लग रहे हैं। तो देखिए इस क्वेश्चन को हम ऑप्शन से हल करेंगे। ऑप्शन नंबर बी से देखिए, अगर हम अस्सी लें तो एक सौ साठ किलोमीटर की दूरी वो देखिए, तो देखिए ऑप्शन से हम अस्सी लेते हैं, देखिए ये अस्सी, तो देखिए एक सौ साठ किलोमीटर वो रेलगाड़ी से तय कर रहा है, बटे अस्सी कर दीजिए, आठ दूनी सोलह, दो आ गया धन। फिर वो क्या कर रहा है, छः सौ किलोमीटर, छः सौ किलोमीटर कार से तय कर रहा है। कितने देर में, किसकी कितने की स्पीड से, सौ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से। तो देखिए सौ, दो शून्य से दो शून्य कर दिए, कितना आ गया, छः आ गया। छः और दो कितने हो गए, आठ। तो देखिए टाइम कितना निकल गया, आठ घंटा निकल गया। ये देखिए क्वेश्चन में बोल रहा है एक सौ साठ किलोमीटर, एक सौ साठ किलोमीटर रेल से और छः सौ किलोमीटर कार से तय कर रहा है, तो उसे आठ घंटे समय लग रहा है। तो देखिए आठ घंटे लग रहा है, तो ये ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। ये देखिए ऑप्शन नंबर बी जो है, पहले अस्सी आना था उसमें, बाद में सौ आना था, तो यहाँ उल्टा दिया है, पहले पहले सौ दिया है फिर अस्सी दिया है, तो इसे सही कर लीजिएगा। Option number B right answer है। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे। एक व्यक्ति एक निश्चित दूरी को तय करने में साइकिल से जाने तथा स्कूटर से लौटने में छः घंटे तीस मिनट लेता है। यदि वह दोनों ओर साइकिल से जाए तो दो घंटे दस मिनट अधिक लगते हैं। दोनों ओर स्कूटर से जाने में कितना समय लगेगा? तो देखिए जो व्यक्ति है साइकिल से तो जाता है, स्कूटर से लौटता है वापस, तो उसे कितना लग, समय लगता है, छः घंटे तीस मिनट लगते हैं। और आगे बोल रहा है अगर वह साइकिल से ही जाए और साइकिल से ही लौटे तो दो घंटे दस मिनट अधिक लगते हैं। पहले तो लग रहे छः घंटे तीस मिनट लग रहे थे, अब लग रहे हैं दो घंटे दस मिनट अधिक, तो जोड़ देंगे इसे, इससे छः घंटे तीस मिनट से दो घंटे दस मिनट अधिक लग रहे हैं, तो जोड़ देंगे कितना टोटल कितना हो जाएगा, आठ घंटे चालीस मिनट हो जाएगा। आठ घंटे चालीस मिनट लग रहे हैं उसे, यानी कि वो साइकिल से ही जाता है और साइकिल से ही लौटता है, तो आठ घंटे चालीस मिनट लगते हैं। तो हल करते हैं इसे।
तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन कर रहा है एक व्यक्ति एक निश्चित दूरी को तय करने में साइकिल से जाने और स्कूटर से लौटने में छः घंटे तीस मिनट लेता है। छः घंटे तीस मिनट लेता है, यानी कि देखिए जाता तो साइकिल से है, जाता साइकिल से, लेकिन लौटता कैसे, स्कूटर से लौटता है। तो कितने समय लेता है, छः घंटे तीस मिनट लेता है, छः घंटे तीस मिनट लेता है, छः घंटे तीस मिनट लेता है। और दूसरी कंडीशन में क्या बोल रहा है, यदि वह दोनों ओर साइकिल से जाए तो दो घंटे दस मिनट अधिक लेता है। तो देखिए तो देखिए वो जो है साइकिल से ही जाता है, साइकिल से ही जाता है और साइकिल से ही वापस आता है, तो दो घंटे अधिक लगते हैं, दो घंटे दस मिनट अधिक लगता है। पहले देखिए छः घंटे तीस मिनट लग रहा था, अब दो घंटे दस मिनट लग रहा है। टोटल कितने हो गए, यानी कि पहले से दो घंटे अधिक लग रहा है, तो टोटल कितने हो जाएंगे, आठ घंटे चालीस मिनट हो जाएंगे। आठ घंटे चालीस मिनट हो गए। तो साइकिल से जाने और साइकिल से आने में कितना समय लग रहा है, आठ घंटे चालीस मिनट लग रहा है। तो देखिए इसे जाने और आने में आठ घंटे चालीस मिनट लग रहा है। अगर हम इसे दो से डिवाइड कर देंगे तो सिर्फ जाने का समय मिल जाएगा हमें, कितने समय में जा रहा है, जाने और आने दोनों का समय है। दो से डिवाइड कर देंगे तो सिर्फ जाने का समय पता चल जाएगा, साइकिल सिर्फ साइकिल से जाने का। तो देखिए इसे दो से डिवाइड कर देते हैं, इसे दो से डिवाइड कर देते हैं, तो देखिए क्या आ जाएगा, दो से डिवाइड करें, दो चौके आठ और दो दूनी चार, चार घंटे बीस मिनट, चार घंटे बीस मिनट आ गया। ये क्या हो गया, सिर्फ एक तरफ जाने का समय निकल गया, चार घंटे बीस मिनट। तो देखिए ये जो है निकल गया, सिर्फ जाने का समय निकल गया चार घंटे बीस मिनट। तो यहाँ देखिए पहली कंडीशन में वो जा तो साइकिल से रहा है लेकिन आ तो स्कूटर से रहा है, तो साइकिल से जाने का समय घटा देंगे। छः टोटल समय कितना है, छः घंटे तीस मिनट है, तो उस जा, जाने का टाइम कितना, साइकिल वाले का टाइम कितना होगा, चार घंटे बीस मिनट, तो घटा देंगे इसमें से। तो देखिए माइनस चार घंटे बीस मिनट, तो कितना बच गया, कितना बच गया, दो घंटे दस मिनट बच गया, दो घंटे दस मिनट बच गया।
तो देखिए कितना बज गया, दो घंटे दस मिनट बज गया। छः घंटे तीस मिनट में चार घंटे बीस मिनट घटा दिए तो दो घंटे दस मिनट। अब हमसे बोल रहा है कि दोनों ओर स्कूटर से जाने में कितना समय लगेगा, दोनों ओर स्कूटर से जाने में कितना समय लगेगा। तो देखिए, तो एक ओर जाने में दो घंटे दस मिनट लग रहा है, तो दो ओर जाने में कितना लगेगा, तो जोड़ दीजिए आवर, दो घंटे दस मिनट तो लगेगा आवर, तो जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा ये, चार घंटे बीस मिनट। दोनों ओर जाने में चार घंटे बीस मिनट लगेगा। तो देखिए चार घंटे और ये बीस जो है, चार तो घंटे में, बीस मिनट में, इसे घंटे में कन्वर्ट करेंगे तो साठ से भाग देना होगा, तो साठ से भाग दे देंगे, बीस दूनी चार, बीस एकम बीस, बीस तिया साठ, तो कितना आ गया, ये आ गया चार घंटे एक बटे तीन मिनट। चार घंटे चार, चार सही एक बटे तीन घंटे हो गए, चार सही एक बटे तीन घंटे आ गया। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो दोनों ओर स्कूटर से जाने में चार सही एक बटे तीन घंटे लगेगा, ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखिए, अपनी सामान्य गति का दो बटे तीन गति से चलने पर एक रेलगाड़ी अपने गंतव्य पर तीन घंटे देरी से पहुंचती है। सामान्य गति से यह यात्रा पूरी करने में कितना समय लगेगा? तो देखिए, अपनी सामान्य गति उसकी कितनी है, तीन है, लेकिन वो कितनी गति से चल रही है, दो गति से चल रही है। अगर वह तीन दो दो की गति से चलती है तो तीन घंटे देरी से पहुंचती है। अगर वह सामान्य गति से यात्रा पूरी करने में उसे कितना समय लगेगा, ये ज्ञात करना है हमें। तो हल करते हैं। देखिए देखिए चाल कितनी दी है, दो घंटे दो बटे तीन, दो बटे तीन, तो इसका अनुपात क्या निकल जाएगा, चाल का अनुपात क्या निकल जाएगा, दो अनुपात तीन। तो समय का अनुपात क्या निकलेगा, समय का अनुपात क्या निकल जाएगा, इसके विपरीत चाल और समय एक दूसरे के पूरक होते हैं, इसलिए समय का रेशो निकल जाएगा थ्री रेशो टू। तो देखिए यहाँ पे कितने का डिफरेंस है, तीन और दो के बीच एक का डिफरेंस है, और एक का डिफरेंस देखिए, तो एक का डिफरेंस किसके बराबर, तीन घंटे के बराबर, क्योंकि वो क्योंकि वो बोल रहा है अपने गंतव्य पर तीन घंटे देरी से पहुंचती है। सामान्य गति से दो बटे तीन जो है, सामान्य गति की दो बटे तीन गति से चलने पर रेलगाड़ी अपने गंतव्य पर तीन घंटे देरी से पहुंचती है। एक का डिफरेंस जो है तीन के बराबर है।
किसके बराबर है? तीन के बराबर है। तो सामान्य गति से यात्रा यानी कि सामान्य चाल उसकी कितनी है? तीन है, लेकिन वो दो से चल रहा है तो तीन घंटे लेट पहुंच रहा है। और वो तीन से चलेगा तो कितने समय में यात, यात्रा करने में कितना समय लगेगा ये पूछ रहा है। तो देखिए एक तीन के बराबर है तो तीन किसके बराबर होंगे? तीन गुणी तीन कर देते हैं, क्या आ गया? नौ आ गया, नौ घंटे लगेंगे। तो देखिए नौ घंटे कब लगेंगे? जब वो तीन की गति से चलेगा। और वो दो की गति से चलेगा तो एक तीन के बराबर है तो कितने के बराबर होगा? तो देखिए दो गुणी तीन कर देंगे तो क्या आ जाएगा? छः आ जाएगा, क्योंकि वो चल तो रहा है दो की गति से। तो हमारा आंसर क्या होगा? छः आएगा। छः घंटे में वह यात्रा पूरी कर लेगा। पूरी करने में उसे छः घंटा लगेगा, यात्रा पूरी करने में छः घंटे का समय लगेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में आगे के क्वेश्चंस को हल करेंगे। तो जब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लग रहा है। इस बेल के बटन को भी दबा दीजिएगा, इससे आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे।